हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त अजय और मेरे चैनल पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के समक्ष कक्षा छः के लिए गणित विषय का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम ऊपर पाठ योजना संख्या लिखी जाएगी, फिर नीचे विद्यालय का नाम रहेगा, फिर नीचे पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र, अवधि, और इनको हम फिल कर लेंगे। विषय हमारा गणित है और प्रकरण हमारा है प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्याएं। अब नीचे सामान्य उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य लिखा जाएगा। सामान्य उद्देश्य क्या है, देखिए, बच्चों में गणित विषय के प्रति रुचि जागृत करना, बच्चों में तर्क शक्ति का विकास करना, बच्चों को गणितीय तथ्यों का ज्ञान कराना, बच्चों को संख्याओं के गुणधर्मों का ज्ञान कराना, बच्चों को दैनिक जीवन में गणित के महत्व को बताना, यह सामान्य उद्देश्य हो जाएगा। और फिर उसके नीचे विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य में क्या है, बच्चों को प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्याओं के विषय में जानकारी प्राप्त होगी तथा संख्याओं के अन्य गुणधर्मों को जानेंगे। फिर नीचे शिक्षण विधि रहेगी। शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर आब्लिक स्पष्टीकरण विधि। फिर उसके नीचे सहायक सामग्री रहेगी। सहायक सामग्री में गिनती का चार्ट तथा अन्य कक्षा उपयोगी उपकरण। फिर उसके नीचे पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में बच्चे गिनती पहाड़ा जानते हैं तथा उनको जोड़, घटाना, गुणा, भाग आदि आता है। अब इसके बाद प्रस्तावना प्रश्न का नंबर आता है। तो प्रस्तावना प्रश्न में आप तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। क्रम संख्या एक में पहला प्रश्न करेंगे किसी बच्चे से, वस्तुओं को गिनने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो बच्चा बताएगा गिनती की। फिर दूसरा प्रश्न यहाँ से बना लीजिए, गिनती की संख्याओं को बताओ, तो बताएगा one two three four dot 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 बताएगा इसे ही। नंबर तीसरा one two three four dot dot को और किस नाम से जाना जाता है, यानी एक दो तीन चार पाँच को किस नाम से जाना जाता है, मौन हो जाएगा। यही समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा आपका। फिर इसके बाद उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में बच्चों आज हम लोग प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्याएं नामक पाठ का विस्तृत अध्ययन करेंगे। फिर आप प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप नीचे चार कॉलम बनाएंगे, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और श्याम पट्ट कार्य। शिक्षण बिंदु में पहला हमारा बिंदु है प्राकृतिक संख्याएं। अब प्रश्न करेंगे बच्चे से कि प्राकृतिक संख्याएं किसे कहते हैं, तो वो मौन हो सक मौन हो जाएगा या बता भी सकता है, कुछ भी बताए। फिर नीचे आप स्पष्टीकरण करेंगे। स्पष्टीकरण में गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच, ये हमारी क्या है, प्राकृतिक संख्याएं हैं। छात्र ध्यान से सुनेंगे। श्यामपट्ट कार्य में भी आप कुछ लिख सकते हैं, जैसे प्राकृतिक संख्याओं को धनात्मक संख्या भी कहा जाता है।
फिर दूसरा हमारा शिक्षण बिंदु है पूर्ण संख्याएं। पूर्ण संख्याएं में अब बच्चे से प्रश्न करिए, पूर्ण संख्याएं किसे कहते हैं? बच्चा मौन हो जाएगा। अब स्पष्टीकरण देंगे कि जब प्राकृतिक संख्याओं में शून्य को सम्मिलित कर लिया जाता है तो उसे पूर्ण संख्या कहते हैं। जैसे जीरो, एक, दो, तीन, चार, डॉट डॉट डॉट। छात्र ध्यान से सुनेंगे। अब अगला शिक्षण बिंदु देखिए, अगला शिक्षण बिंदु है संख्या और संख्यांक। प्रश्न, संख्या और संख्यांक के विषय में क्या जानते हो? मौन हो जाएगा बच्चा। स्पष्टीकरण करिए, कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध होता है उसे संख्या कहते हैं, तथा संख्या को जिस प्रतीक से व्यक्त करते हैं उसे संख्यांक कहते हैं। जैसे संख्या सात को संख्यांक सात द्वारा व्यक्त किया जाता है। छात्र ध्यान से सुनेंगे। श्यामपट्ट कार्य में संख्यांक का अर्थ है संख्या के लिए प्रयुक्त अंक। अब अगला क्रम शिक्षण बिंदु संख्या रेखा। प्रश्न, संख्या रेखा बनाओ। अब स्पष्टीकरण में आप संख्या रेखा बना दीजिए। तो ये देखिए पूर्ण संख्याओं के लिए है, तो इसमें आप जीरो मध्य में लिखेंगे, फिर बराबर बराबर दूरी पे दाहिनी ओर वन टू थ्री यानी धनात्मक संख्याओं को लिखेंगे और बाईं ओर आप ऋणात्मक संख्याओं को लिखेंगे। ये हमारी संख्या रेखा हो जाएगी। फिर उसके नीचे अगला शिक्षण बिंदु है पूर्ववर्ती तथा अनुवर्ती संख्या। प्रश्न, पूर्ववर्ती तथा अनुवर्ती संख्या के बारे में क्या जानते हो? मौन हो जाएगा बच्चा। स्पष्टीकरण करिए, किसी संख्या के ठीक पूर्व की संख्या पूर्ववर्ती तथा ठीक बाद की संख्या उत्तरवर्ती संख्या कहलाती है। जैसे सात की पूर्ववर्ती संख्या छह और सात की उत्तरवर्ती संख्या आठ। छात्र ध्यान से सुनेंगे। श्यामपट्ट कार्य में आप लिख दीजिए कि पूर्ववर्ती संख्या को ज्ञात करने के लिए एक घटाते हैं तथा उत्तरवर्ती संख्या को ज्ञात करने के लिए एक जोड़ते हैं। अब आगे बोध प्रश्न। अब बोध प्रश्न में प्रश्न आप करिए बच्चे से, संख्या तथा संख्यांक में अंतर बताओ, पूर्ण संख्या किसे कहते हैं, आठ की पूर्ण पूर्ववर्ती संख्या बताओ। फिर मूल्यांकन प्रश्न, मूल्यांकन प्रश्न में प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं, दस की उत्तरवर्ती संख्या बताओ। तीसरा, संख्या रेखा बनाओ। निरीक्षण कार्य, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य अपनी कॉपी में उतार रहे होंगे तब छात्र अध्यापक कक्षा में घूम घूम कर उनकी कॉपियों का निरीक्षण करेगा तथा उनकी समस्याओं का निवारण, निवारण करेगा, निरीक्षण निवारण करेगा। गृह कार्य में प्राकृतिक संख्याओं के लिए संख्या रेखा बनाकर लाना है। हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, हस्ताक्षर छात्र अध्यापक। तो दोस्तों, अगर ये लेसन प्लान आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो लेकर के मैं आता रहता हूँ।